देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन यानी कि 17 सितंबर 2022 को आठ चीते कूनो नेशनल पार्क में चौहत्तर साल बाद नामीबिया से भारत की सरजमीन पर आए थे और इसके बाद से लगातार चीतों के कुनबों में वृद्धि हो रही है। लेकिन सबसे ज्यादा चिंता का विषय और सवाल खड़ा हुआ है कि आखिर चीते अपने नेशनल पार्क की टेरिटरी को आखिर लगातार क्रॉस क्यों कर रहे हैं। साल भर में ग्यारह बार तीन राज्यों के सात जिलों में टेरिटरी बनाते हुए चीते दर्ज किए गए। और सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं कि आखिर कब कब चीते कूनो नेशनल पार्क की सीमा को लांघ कर बाहर निकले।
28 मार्च 2023 को वीरा मुरैना के पहाड़गढ़ इलाके तक पहुँच गई। 2 अप्रैल 2023 को चीता पवन श्योपुर के झार बड़ौदा पहुँचा। 22 अप्रैल 2023 को फिर चीता पवन शिवपुरी के एक गाँव में दिखाई दिया। वहीं 25 अप्रैल 2023 को चीता आशा राजस्थान बॉर्डर तक पहुँच गई। 3 मई 2023 को चीता आशा श्योपुर के विजयपुर जा पहुँची। 18 मई 2023 को चीता पवन ग्वालियर पहुँचा। जून 2023 को चीता आशा शिवपुरी के गाँव में देखी गई। 15 जुलाई 2023 को चीता पवन शिवपुरी पहुँचा। वहीं 23 दिसंबर 2023 को चीता अग्नि राजस्थान के बारह पहुँच गया। 4 मई 2024 को चीता पवन राजस्थान के करौली इलाके तक पहुँच गया। तो वहीं 18 मई 2024 को चीता वीरा ग्वालियर तक जा पहुँची। वह अभी तक इसी क्षेत्र में डेरा जमाए हुए हैं। बता दें कि कूनो नेशनल पार्क में वर्तमान समय में 14 शावकों सहित 27 चीते हैं। मार्च 2023 में कूनो नेशनल पार्क के 5 किलोमीटर दायरे के बाड़े से पहली बार चार चीतों को खुले जंगल में छोड़ा गया था, जहां बाड़े से बाहर आते ही चीता पवन, वीरा और अग्नि कई बार कूनो नेशनल पार्क की टेरिटरी को पार कर चुके हैं। चीतों की सीमाएँ लांघ कर बाहर जाने के मामले पर ग्वालियर के सीसीएफ टीएस सूलिया ने बयान दिया है। उन्होंने चीतों के बार-बार कई वन्य क्षेत्रों में पहुँचने के पीछे एक बड़ी वजह बताते हुए कहा कि चीता का जो रहवास है वह ग्रास लैंड पर डिपेंड होता है, क्योंकि सभी ने देखा होगा कि चीते काफी तेज दौड़ते हैं और घास के मैदान में उन्हें अच्छा लगता है। वे ऐसे क्षेत्र में शिकार भी करते हैं। वहीं ग्वालियर वन क्षेत्र में घास का मैदान काफी है, इसीलिए उन्हें ये क्षेत्र काफी पसंद आ रहा है और यहाँ शिकार भी कर रहे हैं। वहीं कूनो का जंगल काफी घना है, वहाँ पूरी तरह से वह चीतल या अन्य वन्य जीवों पर अटैक नहीं कर पा रहा है, जिसके चलते उन्हें बाहर का खासकर ग्वालियर वन क्षेत्र का ग्रासलैंड एरिया ज्यादा पसंद आ रहा है। यहाँ वह आसानी से ग्रासलैंड में अटैक करके अपना भरण पोषण कर पा रहे हैं। गौरतलब है कि ग्रासलैंड एरिया के अलावा कूनो का वन्य क्षेत्र अब उनके लिए छोटा पड़ रहा है। नामीबिया और अफ्रीका के जंगल का क्षेत्रफल ही 10,000 वर्ग किलोमीटर से ज्यादा है। एक चीते को अपनी टेरिटरी बनाने के लिए करीब 100 वर्ग किलोमीटर का इलाका चाहिए होता है। कूनो के जंगल का इलाका 748 वर्ग किलोमीटर मुख्य जोन में है और पाँच सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर बफर जोन में है। दोनों को जोड़ दिया जाए तो महज 1306 वर्ग किलोमीटर होता है। इस हिसाब से 27 चीतों के लिए 2700 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र का जंगल चाहिए। ग्वालियर से संवाददाता योगेश बिसारिया की रिपोर्ट।
तो हमारी भी जवाबदारी है कि यानी कि उसको कुछ नहीं हो और जो बकरी वकरी मारते हैं तो उसको मुआवजा वगैरह तुरंत यानी कि देने का प्रावधान है, तो देते रहते हैं। अपने कार्य क्षेत्र में आ रहे हैं, इसलिए जो है एडिशनल उन्होंने एहतियात बरतने के कारण अलग से स्टाफ लगाया है, बाकी अपना वैसा कुछ नहीं।